Hello everyone, welcome to Yes Academy. आज इस वीडियो में NCL GK 2020 top 25 MCQ question के बारे में जानेंगे, जो एग्जाम की दृष्टि से बहुत ही महत्वपूर्ण है। ये क्वेश्चन बार बार एग्जाम में पूछे गए हैं और आने वाले एग्जाम में जरूर पूछे जाएंगे। तो वीडियो आप लोग पूरा ध्यान से देखिए, तभी आप लोगों से क्वेश्चन एग्जाम में बन पाएंगे। एक बात और बता दूं, यदि आप लोग इस वीडियो का part one, part two, part three या पार्ट फोर नहीं देखे हैं तो उसको प्ले लिस्ट में जाके देख सकते हैं या उसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। क्योंकि यह वीडियो का पार्ट फाइव है, उसको आप लोग पार्ट वन से पार्ट फोर तक जरूर देखिए, क्योंकि वो भी एग्जाम की दृष्टि से बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। तो चलिए बिना देर के वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आप लोग इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, क्योंकि जब भी लेटेस्ट वीडियो अपलोड होगी तो आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा। और जो लोग चैनल पर पहले से बने हुए हैं तो चैनल वीडियो को लाइक कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, क्योंकि और बच्चे भी इस चैनल से जुड़ सकें और अपने एग्जाम की तैयारी अच्छे से कर सकें। तो चलिए देखते हैं आज का पहला क्वेश्चन क्या है। पहला क्वेश्चन है, दिल्ली के किस सुल्तान ने रक्त और लौह की नीति अपनाई थी? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये हर एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है। आप लोग को एक प्रकार का टेस्ट हो जाएगा। आप लोग साथ साथ कमेंट करके आंसर भी देते जाइए, इससे पता चले आप लोगों से कितने क्वेश्चन बन रहे हैं। आप लोग की अच्छी तैयारी चल रही है तो आप लोगों से 25 क्वेश्चन में से कम से कम 20 प्लस क्वेश्चन बनने चाहिए। आपकी तैयारी अच्छी चल रही है, यानी 20 से नीचे क्वेश्चन बनता है, आपको बहुत ज़्यादा मेहनत करने की ज़रूरत है। आपकी नाव गाड़ी से मतलब पानी से नीचे उतर गई है, ये समझ लेना है आप लोगों को। तो इसका आंसर आप लोग साथ साथ कमेंट करके देते जाइए, तभी आप लोगों से पता चलेगा कितनी तैयारी है कितनी नहीं। इसका आंसर होगा बलबन, ऑप्शन बी आप लोगों का राइट आंसर होगा, ऑप्शन बी। यदि आप लोग को ज़्यादा टाइम लगे कमेंट करके आंसर देने में तो वीडियो को पोस्ट कर लीजिए, फिर कमेंट करके आंसर दे दीजिए, फिर नेक्स्ट क्वेश्चन में आप लोग आगे बढ़िए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उपराष्ट्रपति निर्वाचन के लिए न्यूनतम आयु कितनी होती है? कितनी होती है आप लोग को बताना है। जल्दी जल्दी आप लोग कमेंट करके आंसर भी देते आइए। इसका आंसर होगा थर्टी फाइव वर्ष, ऑप्शन बी आप लोग का राइट आंसर होगा, ऑप्शन बी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, राष्ट्रीय विज्ञान दिवस कब मनाया जाता है? वेरी बहुत अच्छा क्वेश्चन है। राष्ट्रीय विज्ञान दिवस कब मनाया जाता है? ये मनाया जाता है 28 फरवरी को, यानी ऑप्शन बी आप लोग का राइट आंसर होगा, होगा ऑप्शन बी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, ऑस्ट्रेलिया में स्थित घास के मैदान को क्या कहा जाता है? ऑस्ट्रेलिया में स्थित घास के मैदान को क्या कहा जाता है? ये क्वेश्चन पीएससी में बहुत बार पूछा जाता है।
इसका आंसर होगा क्या कहा जाता है? डाउन्स। ऑप्शन ए आप लोग का राइट आंसर होगा। क्या होगा? Option A. उत्तरी अमेरिका के घास के मैदान को प्रेयरी कहा रहा, कहा जाता है। आप लोग को याद रखना है, उत्तरी अमेरिका के घास के मैदान को प्रेयरी कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, बंगाल के गवर्नर को बंगाल का गवर्नर जनरल पदनाम कब दिया गया था? किस एक्ट के तहत दिया गया था? कौन सा एक्ट पारित किया गया था जिसको बंगाल के गवर्नर जनरल के बाद बंगाल का गवर्नर जनरल कहा जाने लगा? किस एक्ट के बाद? सत्रह सौ तिहत्तर रेगुलेटरी एक्ट के बाद बंगाल के गवर्नर को बंगाल का गवर्नर जनरल कहा जाने लगा। आप लोग को याद रखना है, ऑप्शन ए आप लोग का राइट आंसर होगा। क्या होगा? Option A. आप जितने भी क्वेश्चन देख रहे हैं एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही महत्वपूर्ण है, तो आप लोग वीडियो बिना स्किप किए देखिए, तभी आप लोगों से एग्जाम में बन पाएंगे। इसका आंसर क्या होगा? पौधे के लिए आवश्यक सूक्ष्म पोषक तत्व कौन सा है? किस क्या होगा इसका आंसर? इसका होगा ऑप्शन डी। क्या होगा? Option D. नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन भारत का मार्टिन लूथर कहलाता है? बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। यदि आप लोग वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किए तो वीडियो को फटाफट आप लोग लाइक कर दीजिए और वीडियो दोस्तों को अपने इस वीडियो को ज़्यादा शेयर कीजिए। इसका आंसर होगा स्वामी दयानंद सरस्वती। भारत का मार्टिन लूथर स्वामी दयानंद सरस्वती को कहा जाता है। आप लोग को याद रखना है, ऑप्शन सी आप लोग का राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अस्थियों का वैज्ञानिक अध्ययन विज्ञान के किस शाखा को कहा जाता है? यानी अस्थियों के अध्ययन को क्या कहा जाता है? आप लोग को इसका आंसर बताना है। क्वेश्चन क्या है? अस्थियों के अध्ययन को क्या कहा जाता है? ये कहा जाता है अस्टियोलॉजी। ऑप्शन ए आप लोग का राइट आंसर होगा, ऑप्शन ए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित कवियों में से किसे अष्टछाप कविताओं में नहीं शामिल किया जाता है? बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। किसे नहीं शामिल किया जाता है? ये शामिल नहीं किया जाता है ऑप्शन बी, यानी कबीरदास को शामिल नहीं किया जाता है। ऑप्शन बी आप लोग का राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय संविधान में कितने प्रकार मौलिक अधिकारों का वर्णन किया गया है? कितने प्रकार के मौलिक अधिकारों का वर्णन किया गया है? ये किया गया है सिक्स, छह प्रकार के। ऑप्शन बी आप लोग का राइट आंसर होगा। क्या होगा? Option B. नेक्स्ट क्वेश्चन है, गायत्री मंत्र की रचना किसने की थी? गायत्री मंत्र की रचना किसने की थी? आप लोग वीडियो को फटाफट लाइक कीजिए और इस वीडियो को ज़्यादा अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। इसका आंसर होगा option A Vishwamitra. Option A आप लोग का राइट आंसर होगा। क्या होगा? Option A. नेक्स्ट क्वेश्चन है, बाबरनामा की रचना किसने की थी? बाबरनामा की रचना किसने की थी? ये क्वेश्चन तो सबसे बनना चाहिए। इसका आंसर होगा बाबर ने। ऑप्शन ए आप लोग का राइट आंसर होगा। क्या होगा? Option A. नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत का दक्षिणतम बिंदु इंदिरा पॉइंट कहाँ स्थित है? बहुत बार एग्जाम में पूछा जाता है कि भारत का दक्षिणतम बिंदु क्या है, तो आप लोग क्या रखना है, इंदिरा पॉइंट है। और इंदिरा पॉइंट इस क्वेश्चन में पूछा है कि भारत का दक्षिणतम बिंदु इंदिरा पॉइंट कहाँ स्थित है।
ये स्थित है ग्रेट निकोबार में। ऑप्शन बी आप लोग का राइट आंसर होगा। क्या होगा? ऑप्शन बी आप लोग का राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, वेदांग कितने हैं? आप लोग बताना है वेदांगों की संख्या कितनी है, कितनी है? ऑप्शन सी, ऑप्शन डी होगा छह है। ऑप्शन डी आप लोग का राइट आंसर होगा। क्या होगा? Option D. नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय संविधान किस भाग में राज्य के नीति निर्देशक तत्व का उल्लेख किया गया है? किस भाग में किया गया है? जल्दी से बताइए आप लोग। ये किया गया है भाग फोर में, यानी ऑप्शन डी आप लोग का राइट आंसर होगा। क्या होगा? Option D. नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, निम्न में से कौन सा एक आउटपुट डिवाइस का उदाहरण नहीं है? आप लोग क्वेश्चन को ध्यान से पढ़ना है। नहीं है पूछा है, कौन नहीं है? मॉनिटर एक आउटपुट डिवाइस है, प्रिंटर भी एक आउटपुट डिवाइस है, स्पीकर भी एक आउटपुट डिवाइस है, जो नहीं है कीबोर्ड जो है ये इनपुट डिवाइस है। आप लोग को याद रखना है, यानी ऑप्शन डी आप लोग का राइट आंसर होगा। क्या होगा? Option D. नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सी एक गुफा गुप्तकालीन है? क्वेश्चन नंबर सेवेंटीन है, निम्नलिखित में से कौन सी गुफा एक गुप्तकालीन है? इसका आंसर होगा ऑप्शन सी, अजंता की गुफा जो है एक गुप्तकालीन है। ऑप्शन सी आप लोग का राइट आंसर होगा। चलिए आप लोगों से क्वेश्चन पूछते हैं, अजंता की गुफाएं किस राज्य में स्थित हैं? सभी को कमेंट बॉक्स में आंसर बताना है। अजंता की गुफाएं किस राज्य में स्थित है? चलिए देखते हैं कि कितने लोग इसका आंसर दे पाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन विष्णु जनित बीमारी है, यानी वायरस से होने वाली बीमारी कौन सी है? विषाणु जनित बीमारी कौन सी है, इसमें से आप लोग को बताना है। इसका आंसर होगा, जल्दी से बताइए आप लोग, इसमें उपयुक्त सभी सभी वायरस से भी होने वाली बीमारी है, यानी ऑप्शन डी आप लोग का राइट आंसर होगा। क्या होगा? Option D. नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, विद्युत धारा का एसआई मात्रक निम्न में से क्या होगा? विद्युत धारा का एसआई मात्रक निम्नलिखित में से क्या होगा? ये बेसिक क्वेश्चन है, सभी से बनना चाहिए। इसका आंसर होगा एम्पियर। क्या होगा? एम्पियर। ऑप्शन सी आप लोग का राइट आंसर होगा। क्या होगा? Option C. नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, भारतेंदु नाट्य अकादमी कब स्थापना कब हुई थी? भारतेंदु नाट्य अकादमी की स्थापना कब हुई थी? ये हुई थी 1975 में। ऑप्शन ए आप लोग का राइट आंसर होगा 1975 में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पेरेनीज पर्वत किन देशों के बीच स्थित है? पेरेनीज पर्वत किन देशों के बीच स्थित है? किसके बीच स्थित है? ये स्थित है फ्रांस और स्पेन के बीच। फ्रांस और स्पेन के बीच स्थित है। ऑप्शन ए आप लोग का राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नाइट्रस ऑक्साइड गैस का रासायनिक सूत्र क्या है? नाइट्रस ऑक्साइड का गैस का रासायनिक सूत्र क्या है, आप लोग को बताना है। इसका आंसर होगा एन टू ओ। क्या होगा?
N two O. Option A आप लोग का राइट आंसर होगा, ऑप्शन ए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग के अध्यक्ष का कार्यकाल कितने वर्ष का होता है? कितने वर्ष का होता है? ये होता है, पहले होता था पाँच वर्ष का, लेकिन इसको संशोधन करके तीन वर्ष कर दिया गया है। आप लोग को याद रखना है, कितने वर्ष? तीन वर्ष कर दिया गया है, आप लोग को याद रखना है। पहले पाँच वर्ष होता था, लेकिन अब तीन वर्ष कर दिया गया है, दो हज़ार उन्नीस से किया गया है, आप लोग को याद रखना है। कब से? दो हज़ार उन्नीस से। चलिए आप लोगों से क्वेश्चन पूछते हैं, राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग का अध्यक्ष वर्तमान में कौन है? आप लोग को इसका आंसर कमेंट में बताना है। क्या बताना है? राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग का अध्यक्ष वर्तमान में कौन है? नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हेलो फरमाइश पुस्तक के लेखक कौन है? हेलो फरमाइश पुस्तक के लेखक कौन है? ये हैं स्नेह सप्रू। ऑप्शन ए आप लोग का राइट आंसर होगा। क्या होगा? Option A. नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस नदी के तट पर श्रीनगर बसा हुआ है? बहुत ही इजी क्वेश्चन है। श्रीनगर किस नदी के तट पर बसा हुआ है? इसका आंसर क्या होगा? जल्दी से बताइए। इसका आंसर होगा झेलम। क्या होगा? झेलम। तो यह है ट्वेंटी फाइव क्वेश्चन। आप लोगों से ट्वेंटी फाइव क्वेश्चन में से कितने क्वेश्चन बने आप लोग कमेंट करके जरूर बताइए। यदि आप लोग ट्वेंटी क्वेश्चन कर लेते हैं तो आपको एग्जाम में थोड़ी मेहनत और मेहनत मेहनत करने की जरूरत है। यदि ट्वेंटी फाइव ट्वेंटी से नीचे आते हैं तो आपको बहुत ज़्यादा मेहनत करने की जरूरत है। यदि आप लोगों को वीडियो को पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कीजिए और ज़्यादा शेयर कीजिए। और जो लोग चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, क्योंकि जब भी लेटेस्ट वीडियो अपलोड होगी तो आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा और आप लोग इस वीडियो को सबसे पहले देख पाएंगे। तो चलिए बिना देर के वीडियो को स्टार्ट एंड करते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।